Hello everyone, success to sociology पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल से नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल से जुड़ें ताकि ये क्लास एग्ज़ाम होने तक कंटिन्यू चलती रहे। आज की class UP PGT and Bihar PGT में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सब के आधार पर ये मैराथन क्लास है। हंड्रेड एमसीक्यू है और सारे ही क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। चलिए समय न लेते हुए क्लास को शुरू करते हैं। यूपी पीजीटी और बिहार PGT marathon class. First question है, निम्नलिखित में से किसने सामाजिक तथ्य को वस्तु के रूप में प्रस्तावित किया है? Max Weber, Pareto, Emile Durkheim, Kimball Young. किसने सामाजिक तथ्य को वस्तु के रूप में प्रस्तावित किया है? राइट आंसर है option third, Emile Durkheim. Emile Durkheim ने सामाजिक तथ्य की दो विशेषता बताई है, बाह्यता और बाध्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षकोविट्स के अनुसार पर्यावरण का मानव निर्मित भाग सभ्यता है, परंपरा है, संस्कृत है, रूढ़ी है। हर्षकोविट्स के अनुसार पर्यावरण का मानव निर्मित भाग क्या कहलाता है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, संस्कृति है। पर्यावरण का मानव निर्मित भाग संस्कृत है। हर्षकोविट्स ने अपनी पुस्तक man and his man and his works man and his works में संस्कृत को पर्यावरण का मानव निर्मित भाग माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? संस्कृत मानव व्यवहार का नियमन करती है, संस्कृत सीखा हुआ व्यवहार है, संस्कृत आनुवंशिकी से हस्तांतरित होती है, संस्कृत सामाजिकता से हस्तांतरित होती है। कौन सा कथन सत्य नहीं है?
तो राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, संस्कृत आनुवंशिकी से हस्तांतरित होती है, ये ऑप्शन सही नहीं है। संस्कृत का संबंध समाज से है, सीखे हुए व्यवहार से है, इसमें आनुवंशिकी का कोई हस्तक्षेप नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिमिटिव कल्चर पुस्तक किसने लिखी है? क्रोबर ने, टायलर ने, मैक्स वेबर ने, दुर्खीम ने। प्रिमिटिव कल्चर पुस्तक, राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, टायलर ने। ये पुस्तक टायलर की है। क्रोबर ने, क्रोबर की पुस्तक है culture a critical review of concept and differentiation और मैक्स वेबर की पुस्तक है the Protestant ethic and the spirit of capitalism. Second है द हिंदू सोशल सिस्टम और दुर्खीम, इमाइल दुर्खीम की बुक है the division of labour in society और सेकंड बुक है the rules of sociological method. Primitive culture पुस्तक टायलर की है और क्रोबर, क्रोबर की पुस्तक है culture a critical review of concepts and differentiation और मैक्स वेबर की पुस्तक है the Protestant ethic and the spirit of capitalism और सेकंड है द हिंदू सोशल सिस्टम और इमाइल दुर्खीम की बुक है the rules of sociological method और सेकंड है the division of labour in society. Next question है, प्राथमिक समूह की अवधारणा निम्नलिखित में से किसने प्रस्तुत की है? ई ए रॉस ने, आर के मर्टन ने, सी एच कूले ने, टैलकॉट पार्सन्स ने। प्राथमिक समूह की अवधारणा, प्राथमिक समूह की अवधारणा चार्ल्स कूले ने अपनी पुस्तक सोशल ऑर्गेनाइजेशन में प्रस्तुत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह कथन किसका है कि स्थानीय क्षेत्र तथा सामुदायिक भावना समुदाय के आधार हैं? Kingsley Davis, MacIver, Sumner, Bierstedt. स्थानीय क्षेत्र तथा सामुदायिक भावना समुदाय के आधार हैं, ये कथन किस विद्वान का है?
राइट आंसर है option second, MacIver and Page का है ये। मैकाइवर के अनुसार समुदाय के दो मुख्य आधार हैं, स्थानीय क्षेत्र और सामुदायिक भावना। वे नई बस्ती, एक शहर, कबीला व राष्ट्र को भी समुदाय मानते हैं, मैकाइवर और पेज। किंग्सले डेविस ने समुदाय को लघुत्तम प्रादेशिक समूह माना है, जिसके अंतर्गत सामाजिक जीवन के सभी पहलू सम्मिलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर संस्कृति ग्रहण की निम्नलिखित में से कौन सी व्याख्या उपयुक्त है? दो संस्कृतियों के संपर्क में आने के परिणाम स्वरूप एक दूसरे से प्रभावित होती है। सभ्यता के प्रमुख केंद्रों के सांस्कृतिक विषयों तथा विशेषताओं का छोटे क्षेत्रों में प्रसार होता है। संस्थाएँ तथा सांस्कृतिक प्रतिमान जो सार्वभौमिक रूप से सभी मानव समाज में पाए जाते हैं। एक व्यक्ति जो दूसरे समूह के सांस्कृतिक तत्वों को आत्मसात करता है। पर सांस्कृतिक ग्रहण की कौन सी व्याख्या सही है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, दो संस्कृतियों के संपर्क में आने के परिणाम स्वरूप एक दूसरे से प्रभावित होती है, ये ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनेक सांस्कृतिक तथा सजाति समूहों के शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के लिए समाजशास्त्रियों ने साधारणतः निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया है? एकीकरण, समामेलन, सांस्कृतिक बहुलवाद, आत्मसातकरण। अनेक सांस्कृतिक तथा सजाति समूहों के शांतिपूर्ण सह अस्तित्व के लिए समाजशास्त्रियों ने किस शब्द का प्रयोग किया है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, सांस्कृतिक बहुलवाद। जब किसी समाज में अनेक सांस्कृतिक तथा सजाति समूह के लोग साथ साथ रहते हैं तथा उनके इस सह अस्तित्व को समर्थन भी प्राप्त रहता है तो इस स्थिति को सांस्कृतिक बहुलवाद के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस प्रक्रिया को जिसमें एक नृजातीय समूह अपनी विशिष्ट विशेषताओं को समाप्त कर अन्य सामाजिक खंड से अभेद्य हो जाता है, किस नाम से पुकारते हैं? आत्मसातकरण, प्रसार, बहुसांस्कृतिकवाद, बहुलवाद। उस प्रक्रिया को जिसमें एक नृजातीय समूह अपनी विशिष्ट विशेषताओं को समाप्त करके अन्य सामाजिक खंड से अभेद्य हो जाता है, उसे किस नाम से जानते हैं?
राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, आत्मसातकरण। गिलिन एवं गिलिन के अनुसार आत्मसातकरण एक प्रगतिशील प्रक्रिया है जिसमें व्यक्तियों एवं समूहों के मध्य मतभेद कम होते हैं तथा क्रिया, मनोवृत्ति और मानसिक क्रिया में सामान्य हित के प्रति आदर के साथ समानता में वृद्धि होती है। इस प्रकार आत्मसातकरण सामाजिक एवं सांस्कृतिक एकीकरण की प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांस्कृतिक सापेक्षवाद यह मानता है कि प्रत्येक संस्कृति का मूल्यांकन उसके अपने मापदंडों के संदर्भ में किया जाता है। यह तर्क है कि संस्कृति के विभिन्न भाग एक दूसरे से संबंधित हैं। सांस्कृतिक सापेक्षवाद का अर्थ है कि किसी भी संस्कृति का मूल्यांकन निरपेक्ष पदों में हो सकता है। सांस्कृतिक सापेक्षवाद का अर्थ है कि विभिन्न संस्कृतियां कुछ सार्वभौमिक तत्वों में एक दूसरे से संबंधित हैं। सांस्कृतिक सापेक्षवाद की कौन सी व्याख्या उपयुक्त है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, यह मानता सांस्कृतिक सापेक्षवाद यह मानता है कि प्रत्येक संस्कृति का मूल्यांकन उसके अपने मापदंडों के संदर्भ में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने संस्कृति को अनिवार्यता मानव आवश्यकता की अनुक्रिया के रूप में परिभाषित किया है? Robert Redfield, Ralph Linton, Malinowski, Radcliffe Brown. किसने संस्कृत को अनिवार्यता मानव आवश्यकता की अनुक्रिया के रूप में परिभाषित किया है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, मैलिनोवस्की। मैलिनोवस्की के अनुसार मनुष्य का संपूर्ण मानसिक, सामाजिक, यांत्रिकी एवं भौतिक साधनों से निर्मित जीवन ही संस्कृति है। संस्कृति प्राप्त आवश्यकताओं की एक व्यवस्था तथा उद्देश्य मूलक क्रियाओं की एक संस्कृत संगठित व्यवस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र की दृष्टि से संस्कृति द्योतित करती है व्यक्ति में परिष्कृत मानव का अधिगत व्यवहार, प्रयोगशाला में सूक्ष्म जीवों की वृद्धि, सौंदर्यानुभूति की अभिवृद्धि।
समाजशास्त्र की दृष्टि से संस्कृति द्योतित करती है। राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, मानव का अधिगत व्यवहार। संस्कृत सीखे हुए व्यवहार के प्रतिमानों का कुल योग है जो समाज के सदस्यों की विशेषता है और इसीलिए वह जन पैतृक गुणों का प्रतिमान नहीं है। ये कहा है हॉवेल ने। हॉवेल के अनुसार संस्कृत सीखे हुए व्यवहार के प्रतिमानों का कुल योग है जो समाज के सदस्यों की विशेषता है और इसीलिए वह जन पैतृक गुणों का प्रतिमान नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष परिस्थिति जिसमें घनिष्ठ, स्वतः प्रेरित तथा व्यक्ति में अंतः प्रक्रिया होती है उसको कहा जाता है। सहयोगात्मक समूह, प्राथमिक समूह, प्रतिरूप समूह, संदर्भ समूह। विशेष परिस्थिति जिसमें घनिष्ठ, स्वतः प्रेरित तथा व्यक्ति में अंतःक्रिया होती है उसको क्या कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, प्राथमिक समूह। मैकाइवर एवं पेज का कहना है कि सामाजिक यह सामाजिक ढांचे की इकाई कोशिका है। मैकाइवर एवं पेज ने प्राथमिक समूह को कहा है यह सामाजिक ढांचे की इकाई कोशिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तियों के एक अनौपचारिक समूह को जो विधिबाह्य कहे जा सकने वाले समान क्रियाकलापों में भाग लेने के लिए नियमित रूप से मिलता जुलता है कहा जाता है। सिंडिकेट, गिरोह, गुहाचारी, गुट। व्यक्तियों के एक अनौपचारिक समूह को जो विधिबाह्य कहे जा सकने वाले समान क्रियाकलापों में भाग लेने के लिए नियमित रूप से मिलता जुलता है उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है गिरोह या गैंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरोकिन किसमें अंतर करने के लिए प्रसिद्ध है? अंतः समूह तथा बाह्य समूह, समूहों में प्राथमिक तथा द्वितीयक संबंध, यांत्रिक संगत तथा सावयवी संगत, पारिवारिक संवेदा संवेदात्मक तथा अंतःक्रिया की अनिवार्य व्यवस्था। सोरोकिन किसमें अंतर करने के लिए प्रसिद्ध हैं? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, पारिवारिक संवेदात्मक तथा अंतःक्रिया की अनिवार्य व्यवस्था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने परिस्थिति से संविदा में संक्रमण के विचार को प्रतिपादित किया है? Thomas Hobbes, Henry Maine, Montesquieu, Rousseau. किसने परिस्थिति से संविदा में संक्रमण के विचार को प्रतिपादित किया है? राइट आंसर है option second Henry Maine. Henry Maine ने परिस्थिति से संविदा, हेनरी मेन ने परिस्थिति और संविदा समाज को बताया है। टॉनीज ने गेमिनशाफ्ट और गेसेलशाफ्ट की बात की है। हर्बर्ट स्पेंसर ने सैनिक समाज और औद्योगिक समाज की बात की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉबर्ट रेडफील्ड ने लघु समुदाय की परिभाषा में चार विशेषताएं बताई, जिसमें तीन है विशिष्टता, लघुता, सजातीयता। उनके अनुसार निम्नलिखित में से चौथी विशेषता कौन सी है? अलगाव, आत्मनिर्भरता, परस्पर निर्भरता, समा, समान, समापन। राइट आंसर है आत्मनिर्भरता, ऑप्शन सेकंड राइट। विशिष्टता, लघुता, सजातीयता और आत्मनिर्भरता लघु समुदाय की ये चार विशेषताएं रॉबर्ट रेडफील्ड ने बताई हैं। रॉबर्ट रेडफील्ड का कथन है लघु समुदाय के संबंध में एक प्रकार की मानवीय संपूर्णता है जिसके साथ मानव के अध्येताओं का लंबा और व्यापक अनुभव जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक महिला कार्यपालक जो प्रबंधक मंडल की बैठक में अध्यक्षता करती है, अपनी पुत्री को उसके विद्यालय से लेकर महिला क्लब में ब्रिज खेलने जाती है, वह प्रकट करती है अपना भूमिका विन्यास, अपनी जीवन शैली, अपना परिस्थिति विन्यास, अपनी अभिजात परिस्थिति। एक महिला कार्यपालक जो प्रबंधक मंडल की बैठक में अध्यक्षता करती है, अपनी पुत्री को उसके विद्यालय से लेकर महिला क्लब में ब्रिज खेलने जाती है, वह प्रकट करती है। राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, अपना परिस्थिति विन्यास। एक परिस्थिति पुंज निर्दिष्ट समाज में एक व्यक्ति की भिन्न परिस्थितियों को प्रकट करता है। एक ही व्यक्ति कई सामाजिक पद धारण करता है, जैसे एक डॉक्टर, एक पति, पिता, नागरिक, एक राजनीतिक दल का सदस्य आदि हो सकता है। कई पदों के इस संकुल को ही परिस्थिति विन्यास कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है? परिस्थिति एवं भूमिका, समूह एवं उपसमूह, संस्थाएँ, उपसंस्कृति। कौन सा सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है? ऑप्शन फोर राइट आंसर है उपसंस्कृति। किसी उपसमूह की संस्कृति को उपसमूह उप किसी उपसमूह की संस्कृति को उपसंस्कृति कहा जाता है। जैसे असमी या मराठी संस्कृत भारतीय संस्कृति की एक भारतीय संस्कृति का ही एक अनिवार्य पक्ष है, किंतु कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इसकी अपनी हैं। इस दृष्टि से इसे उपसंस्कृति की कोटि में रखा जा सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सामाजिक संरचना को जाल क्रमों तथा भूमिका प्रतिमान संबंधी के रूप में परिभाषित किया? Levi Strauss, Nadel, Radcliffe Brown, Moreno. किसने सामाजिक संरचना को जाल क्रमों तथा भूमिका प्रतिमान संबंधी के रूप में परिभाषित किया है? राइट आंसर है option second S F Nadel. सामाजिक संरचना अनेक अंगों की एक क्रमबद्धता है। यह तुलनात्मक रूप से स्थिर रहती है, जबकि इसका निर्माण करने वाले अंग स्वयं परिवर्ती होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संगठन की औपचारिक संरचना में निहित है वैयक्तिक भूमिकाएँ तथा संबंध, गुट, सत्ता का प्रत्यायोजन, वैयक्तिक हित। किसी संगठन की औपचारिक संरचना में क्या निहित है? तो राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, सत्ता का प्रत्यायोजन। यहाँ पर औपचारिक संरचना पूछा है तो सत्ता का प्रत्यायोजन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूर्त सामाजिक संरचना तथा संरचनात्मक स्वरूप में निम्नलिखित में से किसने अंतर किया? Radcliffe Brown, Malinowski, Louis Althusser, Merton. मूर्त सामाजिक संरचना तथा संरचनात्मक स्वरूप में निम्नलिखित में से किसने अंतर किया है?
राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, रेडक्लिफ ब्राउन ने। सामाजिक संरचना, सोशल स्ट्रक्चर और संरचनात्मक स्वरूप, स्ट्रक्चरल फॉर्म में अंतर किया है रेडक्लिफ ब्राउन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नगरीय युवाओं के समूह ने एक जनजातीय ग्राम में साक्षरता के संवर्धन के लिए एक समिति का गठन किया। इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए कई कार्यक्रम क्रियान्वित किए गए। उसके परिणाम स्वरूप न केवल साक्षरता की दर में वृद्धि हुई, परंतु ग्रामवासियों के स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता भी बढ़ी। निम्नलिखित अवधारणाओं में से कौन सी बाद के परिणाम को सही रूप में दर्शाती है? प्रकट प्रकार, अप्रकट प्रकार, अपक्रिया, द्वितीयक प्रकार। एक नगरीय युवाओं के समूह ने एक जनजातीय ग्राम में साक्षरता के संवर्धन के लिए एक समिति का गठन किया। इस समिति की प्राप्ति के लिए कई कार्यक्रम क्रियान्वित किए गए। उसके परिणाम स्वरूप न केवल साक्षरता की दर में वृद्धि हुई, परंतु ग्रामवासियों के स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता भी बढ़ी। तो इस क्वेश्चन में पूछा है कि जो साक्षरता अभियान युवाओं के समूह ने चलाया था, उससे ये साक्षरता अभियान जो चलाया था तो उसमें प्रकट प्रकार हुआ कि साक्षरता में वृद्धि हुई, लेकिन इसमें अप्रकट प्रकार हुआ। बाद में बाद में कौन सा परिणाम दर्शाता है? तो अप्रकट प्रकार, ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। क्योंकि नगरीय युवाओं के समूह का मूल उद्देश्य साक्षरता संवर्धन करना था, जो कि उनका प्रकट प्रकार था। किंतु साक्षरता दर वृद्धि के साथ ही जनजातीय लोगों में स्वतः ही स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता उत्पन्न हुई। इस दृष्टि से साक्षरता संवर्धन अभियान का अभियान समूह का पद अप्रकट प्रकार ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लेखक ने सामाजिक प्रतिमानों को स्पष्ट करने के लिए लोकरीति शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया है? Robert Redfield, Levi Strauss, Ralph Linton, Sumner. किस लेखक ने सामाजिक प्रतिमानों को स्पष्ट करने के लिए लोकरीति शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, ग्राहम समनर ने 1906 में इनकी पुस्तक आई थी फोकवेज, इसमें इन्होंने लोक रीति शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक घटना है जिसको मानवों द्वारा किसी कार्य योजना को उचित ठहराने या उसका विरोध करने में प्रयुक्त मानक या सिद्धांत के रूप में पहचाना जाता है? विश्वास, विशिष्टाचार, नियम, मूल्य। कौन सी एक ऐसी घटना है जिसको मानवों द्वारा किसी कार्य योजना को उचित ठहराने या उनका विरोध करने में प्रयुक्त मानक या सिद्धांत के रूप में पहचाना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, मूल्य। राधा कमल मुखर्जी के अनुसार मूल्य समाज द्वारा मान्यता प्राप्त इच्छाएँ तथा लक्ष्य हैं, जिनका आंतरीकरण सीखने या समाजीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से होता है और जो प्राकृतिक अधिमान्यताएँ, मानक तथा अभिलाषाएँ बन जाती हैं। राधा कमल मुखर्जी के अनुसार मूल्य समाज द्वारा प्राप्त इच्छाएँ तथा लक्ष्य हैं, जिनका आंतरीकरण सीखने या समाजीकरण की प्रक्रिया के माध्यम से होता है और जो प्राकृतिक अधिमान्यताएँ, मानक तथा अभिलाषाएँ बन जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सामाजिक तथ्यों की कौन सी विशेषताएँ हैं? यह मानव मस्तिष्क के लिए बाह्यक है, यह बाध्यकारी है, यह सामान्य है, यह व्यक्तियों का योगफल जोड़ है। नीचे दिए गए कूटों के से सही उत्तर का चयन कीजिए। एक दो और चार, एक तीन और चार, एक तीन और चार, एक दो और तीन। तो सामाजिक तथ्यों की विशेषताएँ पूछा है। सामाजिक तथ्य की अवधारणा दुर्खीम ने दिया है। इसका राइट आंसर है एक दो और तीन। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। यह मानव मस्तिष्क के लिए वाय है और यह बाध्यकारी है, यह सामान्य है। एक दो तीन ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित समाजशास्त्रियों में किसने सामाजिक परिवर्तन के स्रोतों का बहिर्जात तथा अंतर्जात में वर्गीकृत किया है? MacIver, Ogburn, Kingsley Davis, Parsons.
निम्नलिखित समाजशास्त्रियों में किसने सामाजिक परिवर्तन के स्रोतों का बहिर्जात तथा अंतर्जात में वर्गीकृत किया है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड ऑगबर्न। ऑगबर्न एवं नेमकॉफ ने अपनी पुस्तक सोशल चेंज में सामाजिक परिवर्तन का सांस्कृतिक विलंबना सिद्धांत प्रतिपादित किया है। उनकी मान्यता है कि अभौतिक संस्कृति में परिवर्तन भौतिक संस्कृति की अपेक्षा धीमी गति से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजनाबद्ध सामाजिक उद्विकास की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस प्रकार की है? सामुदायिक रूढ़ियों से विभेदीकृत समितियों के माध्यम से विभेदीकृत संस्थाओं तक, सामुदायिक रूढ़ियों से विभेदीकृत सामुदायिक संस्थाओं के माध्यम से विभेदीकृत समितियों तक, विभेदीकृत सामुदायिक समुदायों से संस्थाओं से सामुदायिक रूढ़ियों के माध्यम से विभेदीकृत समितियों तक, विभेदीकृत समितियों में सामुदायिक रूढ़ियों के माध्यम से विभेदीकृत सामुदायिक संस्थाओं तक। योजनाबद्ध सामाजिक उद्विकास की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस प्रकार की होती है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, सामुदायिक रूढ़ियों से विभेदीकृत समितियों के माध्यम से विभेदीकृत संस्थाओं तक। सामुदायिक रूढ़ियों से विभेदीकृत समितियों के माध्यम से विभेदीकृत संस्थाओं तक। हर्बर्ट स्पेंसर ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ सोशियोलॉजी में समाज और सायो में समानता स्थापित कर सामाजिक उद्विकास की अवधारणा का निरूपण किया है। उनका कथन है कि प्रारंभ में कोई सामाजिक संगठन अस्पष्ट होता है, धीरे धीरे उसमें विकास से अधिक स्पष्ट होता चला जाता है। प्रथाओं में स्थायित्व आ जाने से वे कानून का रूप धारण कर लेती हैं। इसी प्रकार से समूह की सामाजिक संस्थाएँ प्रारंभ में एक दूसरे से मिली हुई सी लगती हैं, किंतु कालांतर में वे एक दूसरे से अलग होकर स्पष्ट दिखाई देने पड़ती हैं। इसलिए कह सकते हैं कि सामाजिक उद्विकास की प्रक्रिया सामुदायिक रूढ़ियों से विभेदीकृत समितियों के माध्यम से विभेदीकृत संस्थाओं के सदृश है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रक्रिया जिसमें भिन्न संस्कृतियों वाले कुछ समूह मिलीजुली संस्कृति तथा अस्मिता वाले एक समूह में संपूर्ण रूप से विलीन हो जाती हैं कहलाती है। समामेलन, आत्मसातकरण, एकीकरण, समायोजन। एक दूसरे में संपूर्ण रूप से विलीन हो जाती हैं तो उसे आत्मसातकरण कहते हैं। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संदर्भ में सामान्यतः नगरीय का अर्थ है समुदाय जहाँ जनसंख्या का घनत्व निम्न हो तथा आधुनिक सुविधाओं का भोग होता हो, जनसंख्या आकार तथा घनत्व का प्रकार, अभिजात वर्ग का स्थिर निवास, व्यक्तियों का वर्ग जो उच्च शिक्षा के आधार पर जाना जाता है। भारतीय संदर्भ में सामान्यतः नगरीय का अर्थ राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, जनसंख्या आकार तथा घनत्व का प्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक क्षेत्र है महाद्वीप अथवा राज्य, प्रदेश जिसमें आर्थिक स्वायत्तता है, नदी घाटी, प्राकृतिक क्षेत्र जिसमें एक जैसी पारिस्थितिकी विशेषताएं हो। एक क्षेत्र क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, प्राकृतिक क्षेत्र जिसमें एक जैसी पारिस्थितिकी विशेषताएं हो। हेगेट के अनुसार पृथ्वी तल का वह भाग जो अपने विशेष लक्षणों के कारण अपने समीपवर्ती अन्य भागों से भिन्न समझा जाता है, क्षेत्र या प्रदेश कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक नागरिक अंतर संबंधों के प्रक्रम में उच्च संस्कृत निष्ठ कुछ खास तत्व किसी एक या किसी अन्य लघु परंपरा संदर्भ में जुड़ जाते हैं। संकीर्णताकरण, सार्वभौमिकरण, संस्कृतिकरण, विकेंद्रीकरण। लोक नागरिक अंतर संबंधों के प्रक्रम में उच्च संस्कृत निष्ठ कुछ खास तत्व किसी एक या किसी अन्य लघु परंपरा संदर्भ में जुड़ जाते हैं।
राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, संकीर्णताकरण। संकीर्णताकरण में बृहद परंपरा के तत्व लघु परंपरा के साथ जुड़ जाते हैं, जबकि सार्वभौमिकरण में इसके विपरीत लघु परंपरा के तत्व बृहद परंपरा के साथ जुड़ जाते हैं। और क्वेश्चन में पूछा है उच्च संस्कृत निष्ठ कुछ खास तत्व किसी एक या किसी अन्य लघु परंपरा के संदर्भ में जुड़ जाते हैं। जब उच्च संस्कृत लघु परंपरा से जुड़ेगी तो वो संकीर्णताकरण होगा, और जब लघु परंपरा उच्च संस्कृत से जुड़ेगी तो वो सार्वभौमिकरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगरीय वृद्धि में निम्न में से कौन सी पारिस्थितिकी प्रक्रिया नहीं है? केंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण, आक्रमण, उपनगरीयता। नगरीय वृद्धि में निम्न में से कौन सी पारिस्थितिकी प्रक्रिया नहीं है? तो राइट आंसर है ऑप्शन फोर, उपनगरीयता। नगर की आंतरिक संरचना में मनुष्यों, उनकी क्रियाओं, स्थान के चुनाव तथा पर्यावरण के मध्य गहरा संबंध होता है। क्रियाओं की दृष्टि से नगर की पारिस्थितिकी प्रक्रियाओं को संकेंद्रण, विकेंद्रीकरण, विजातीकरण एवं आक्रमण के अंतर्गत विभाजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नगर ग्राम से किस प्रकार भिन्न है? द्वितीयक व्यवसायों की अधिकता से, व्यावसायिक अगतिशीलता से, उच्च जन्म दर से, अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण से। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट, द्वितीयक व्यवसायों की अधिकता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोनों सूचियों का मिलान कीजिए। दोनों सूचियों का मिलान कीजिए। C N Chapekar the Kamar, S C Dubey Bhils the Bhils a study, D N Majumdar Thakur Sahab Sahyadri, T B Nayak the Sansthan a study in cultural change. नीचे ऑप्शन दिया है, तो राइट आंसर है दी कमार, दी कमार ये बुक है एस सी दुबे की। और टी बी नायक, ये इनकी बुक है the Bhils of a the Bhils a study. और डी एन डी एन मजूमदार की बुक है ठाकुर्स ऑफ सह्याद्री। और सी एन चेपेकर की बुक है दी Sansthan a study in cultural change. तो राइट आंसर होगा सी एन चेपेकर की ऑप्शन फोर the Sansthan a study in cultural change. और एस सी दुबे की the Kamar option first, D N Majumdar की Thakurs of Sahyadri option third और टी बी नायक की the Bhils a study option second. Right answer है चार एक तीन दो, चार एक तीन दो ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समूह अपनी एकता के लिए तब सर्वाधिक जागरूक हो जाता है जब उसके सदस्यों के सामान्य हित होते हैं, जब वह दूसरे द्वारा डराया धमकाया जाता है, जब उसके सदस्य यथार्थता में अलगाव का जीवन व्यतीत करते हैं, जब वह टूटने के बिंदु पर होता है। एक समूह अपनी एकता के लिए तब सर्वाधिक जागरूक होता है जब, ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है, जब उसके सदस्य यथार्थता में अलगाव का जीवन व्यतीत करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक में अंतर्निहित सहयोग और संघर्ष के तत्व पाए जाते हैं? समिति, प्रतिस्पर्धा, सामंजस्य, आत्मसातकरण। अंतर्निहित सहयोग और संघर्ष के तत्व पाए जाते हैं। तो राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड प्रतिस्पर्धा। ई ए रॉस ने कहा है प्रतिस्पर्धा प्रत्येक व्यक्ति को उसके सामाजिक जगत में स्थान प्रदान करने का प्रमुख कार्य करती है। प्रतिस्पर्धा एक प्रगतिशील शक्ति है जो निर्माण करती है, न कि आवश्यक रूप से विनाश।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत के अनुसार संक्रमण पूर्व अवस्था पर जन्म दर तथा मृत्यु दर दोनों उच्च होती है। मृत्यु दर निम्न परंतु जन्म दर उच्च होती है। मृत्यु दर उच्च परंतु जन्म दर निम्न होती है। जन्म दर तथा मृत्यु दर मृत्यु दर दोनों निम्न होती है। तो जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत के अनुसार संक्रमण पूर्व अवस्था में राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, जन्म दर तथा मृत्यु दर दोनों उच्च होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक स्तरीकरण शब्द संदर्भित करता है विभिन्न श्रेणियों में जनसंख्या के विभाजन को, वर्ग के संदर्भ में जनसंख्या के विभाजन को, श्रेष्ठता तथा हीनता की भावना से जनसंख्या के विभाजन को, सामाजिक विभेदीकरण तथा श्रेणीकरण के एक प्रकार को। सामाजिक स्तरीकरण क्या संदर्भित करता है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, सामाजिक विभेदीकरण तथा श्रेणीकरण के एक प्रकार को। सदरलैंड एवं मैक्सवेल ने कहा है, सामाजिक स्तरीकरण अंतःक्रिया अथवा विभेदीकरण की प्रक्रिया है जिसके आधार पर कुछ लोगों का स्थान कम अन्य लोगों की तुलना में उच्च होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वहाराकरण की प्रक्रिया का अर्थ है बुर्जुआ वर्ग का अवरोहण श्रमिक वर्ग में होना, मध्यम वर्ग का अवरोहण श्रमिक वर्ग में होना, निम्न मध्यम वर्ग का अवरोहण श्रमिक वर्ग में होना, किसी भी वर्ग का अवरोहण श्रमिक वर्ग में होना। सर्वहाराकरण की प्रक्रिया का क्या अर्थ है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, किसी भी वर्ग का अवरोहण श्रमिक वर्ग में होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्स वेबर ने जाति के ये लक्षण बताए हैं: एक नृजाति समूह, एक संप्रदाय, हिंदुओं की धर्म सभा, एक समृद्ध परिस्थिति समूह।
मैक्स वेबर ने जाति के क्या लक्षण बताए हैं? तो राइट आंसर है ऑप्शन फोर, एक समृद्ध परिस्थिति समूह। मैक्स वेबर कहते हैं कि परिस्थिति समूह भारत में परंपरागत हिंदू समाज की जाति व्यवस्था में अधिक विकसित रूप से देखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैक्स वेबर के अनुसार पूंजीवादी समाज में वर्ग की रचना का सही आधार निम्न में से कौन सा है? संपत्ति का स्वामित्व अथवा अस्वामित्व, बाजार परिस्थिति में संपत्ति संबंध, व्यक्तियों की आय, व्यक्तियों की सत्ता। मैक्स वेबर के अनुसार पूंजीवादी समाज में वर्ग की रचना का सही आधार निम्न में से कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, बाजार परिस्थिति में संपत्ति संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से संपदा व्यवस्था का कौन सा, कौन एक तत्व है? भवन संरचना, पादरी वर्ग, बुर्जुआ वर्ग। संपदा व्यवस्था का कौन एक तत्व है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, पादरी वर्ग। अभिजन, सामान्य जन तथा पादरी संपदा व्यवस्था के तत्व हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस समूह को जिसकी सुनिश्चित सत्ता हो, अपना नाम हो, जो परिबद्ध हो, जिसमें अपने अस्तित्व की चेतना हो और जिसमें सांस्कृतिक सजातीयता हो कहा जाता है। जाति, वर्ग, दल, गोत्र। उस समूह को जिसकी सुनिश्चित सत्ता हो, अपना नाम हो, जो परिबद्ध हो, जिसमें अपने अस्तित्व की चेतना हो, जिसमें सांस्कृतिक सजातीयता हो, उसे क्या कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, जाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गांव जिसमें जजमानी व्यवस्था अपनाई जाती है उसमें नाई और धोबी का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? कारीगर जातियाँ, सेवक जातियाँ, भूतपूर्व अछूत वर्ग, मध्यम जातियाँ।
राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, सेवक जातियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोगों का केंद्रीय नगरों के पास पड़ोस के क्षेत्र में लघु समुदायों में रहने के लिए चले जाने को कहा जाता है। उपनगरीकरण, अल्पनगरीकरण, अतिनगरीकरण, ग्राम नगरीकरण। लोगों का केंद्रीय नगरों के पास पड़ोस के क्षेत्र में लघु समुदायों में रहने के लिए चले जाने को उपनगरीकरण कहा जाता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जाति व्यवस्था की कौन सी आवश्यक विशेषता नहीं है? शुद्धता तथा अपवित्रता, सोपानिक व्यवस्था, वंश के आधार पर विशेषीकरण, सहपूर्वज पूजा। जाति व्यवस्था की कौन सी विशेषता नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, सहपूर्वज पूजा। ये जाति व्यवस्था की विशेषता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजातियों में किसमें स्त्रियों द्वारा हल छूना तथा घर पर छप्पर डालना वर्जित है? खरिया, खासी, संथाल, गोंड। किस जनजाति में? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, खरिया जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग के बारे में निम्नलिखित मतों में से कौन सा कार्ल मार्क्स से संबंधित है? वर्ग का आधार संपत्ति पर आधिपत्य से है, वर्ग का आधार उपभोग के प्रतिमानों से है, वर्ग का आधार उत्पादन के साधनों के स्वामित्व से है, वर्ग का आधार उत्पादन कौशल से है। कार्ल मार्क्स के अनुसार वर्ग के बारे में कौन सा मत सही है? तो राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, वर्ग का आधार उत्पादन के साधनों के स्वामित्व से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सामाजिक संगति के आधार पर पूर्व तथा उद्योगोत्तर समाज में भेद किया है? Max Weber, Karl Marx, Emile Durkheim, Karl Mannheim.
सामाजिक संहति के आधार पर उद्योगों पूर्व औद्योगिक समाज और उद्योगोत्तर समाज में भेद किया है। राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, इमाइल दुर्खीम ने। इनकी पुस्तक है सोश division of labour in society. इस पुस्तक में इन्होंने दो रूप बताए हैं, यांत्रिक संहति और सावयवी संहति। यांत्रिक संहति ये पूर्व समाज की बात है और सावयवी संहति ये उद्योगोत्तर समाज की बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में श्रमिक संघ आंदोलन का निम्न में कौन अग्रणी है? V V Giri, V P Wadia, M K Gandhi, S A Dange. Bharat में श्रमिक संघ आंदोलन का निम्न में कौन अग्रणी है? राइट आंसर है option four, S A Dange. Bombay में सोशलिस्ट पत्र के संपादक डांगे ने कामगारों तथा कृषकों को समर्थन देकर साम्यवादी विचारों का प्रचार प्रसार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उद्योगोत्तर समाज के उदय के कौन से कारण हैं? नवीन प्रौद्योगिकी का उदय, नवीन राजनैतिक सत्ता का उदय, नवीन वर्गों का उदय, नवीन नैतिक व्यवस्था का उदय। एक दो तीन, दो तीन चार, चार तीन दो, एक तीन चार। राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, नवीन प्रौद्योगिकियों का उदय, नवीन राजनैतिक सत्ता का उदय और नवीन वर्गों का उदय। एक दो तीन राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है, जादू को कहा जाता है आधुनिक विज्ञान, आध्यात्मिक विज्ञान, धार्मिक विज्ञान, आदि विज्ञान। जादू को क्या कहा जाता है? तो फ्रेजर ने, जॉर्ज फ्रेजर ने जादू को अर्ध विज्ञान या आदि विज्ञान के नाम से पुकारा है। राइट आंसर है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन समिति नहीं है? उद्यान में टहलते वृद्धजन, मजदूर संघ, बोट क्लब, टेनिस क्लब। कौन समिति नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, उद्यान में टहलते वृद्धजन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन परिस्थिति नहीं है? इकतीस वर्ष पुराना मनुष्य, बच्चा, पिता, पुत्री। कौन परिस्थिति नहीं है? तो एक बच्चा अबोध अवस्था में रहता है, इस दृष्टि से वह परिस्थिति शून्य होता है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन संयुक्त परिवार को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी है? व्यक्तिवाद, संयुक्त संपत्ति, नगरीयवाद, औद्योगिकवाद। कौन संयुक्त परिवार को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है संयुक्त संपत्ति। इस क्वेश्चन में संयुक्त संपत्ति की जगह संयुक्त समिति भी पूछ लेगा तो राइट आंसर संयुक्त समिति होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहयोग का क्योंकि परिवार को एक समिति के रूप में जाना जाता है तो अगर संयुक्त समिति ऑप्शन में रहेगा तो संयुक्त समिति राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहयोग का संबंध है मैं की भावना, तुम की भावना, वे की भावना, हम की भावना। सहयोग का संबंध किससे है? राइट आंसर है हम की भावना, ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विवाह स्वरूप एक विधुर के अपने पत्नी की बहन के साथ विवाह स्वरूप करने का सही प्रतिनिधित्व करता है? लेवीरेट, सारोरेट, पॉलीजिन, मोनोगैमी। तो किसी कोई विधुर पुरुष है, जब वह अपनी पत्नी की बहन से शादी करता है तो वो सारोरेट होता है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संयुक्त परिवार की विशेषता का विस्तृत स्वजन समूह के रूप में किसने वर्णन किया है? A R Desai, K M Kapadia, Irawati Karve, A D Ross. संयुक्त परिवार का विस्तृत स्वजन के रूप में किसने वर्णन किया है?
राइट आंसर है option second K M Kapadia. K M Kapadia ने भारत में संयुक्त परिवार की विशेषता को विस्तृत स्वजन समूह के रूप में बताया है। इसके अनुसार इरावती कर्वे ने जाति को एक विस्तृत स्वजन समूह, के एम कपाड़िया ने संयुक्त परिवार को विस्तृत स्वजन समूह के रूप में देखा है और इरावती कर्वे ने जाति को विस्तृत स्वजन समूह के रूप में बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने कहा है मानव द्वारा वस्तुओं के ऊपर नियंत्रण के संदर्भ में संपत्ति की कल्पना की जानी चाहिए? T Veblen, L T Hobhouse, R H Lewis, L H Morgan. मानव द्वारा वस्तुओं के ऊपर नियंत्रण के संदर्भ में संपत्ति की कल्पना की जानी चाहिए। राइट आंसर है L T Hobhouse, option second. L T Hobhouse ने कहा है संपत्ति मानव द्वारा वस्तुओं के ऊपर नियंत्रण के संदर्भ में समझी जानी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक प्रवृत्तियाँ उपभोक्तावाद की ओर ओर रुझान पैदा करती हैं? वस्तु विनिमय, बाजार, मिश्रित, संतुलित। कौन सी आर्थिक प्रवृत्तियाँ उपभोक्तावाद की ओर रुझान पैदा करती हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, बाजार। बाजार वह स्थान है जहाँ वस्तुओं का क्रय विक्रय होता है। आज की औद्योगिक पूंजीवादी व्यवस्था में श्रम, उद्यमी, उद्योग की वस्तुओं तथा पेशेवर सेवाओं सभी का अपना बाजार होता है। और औद्योगिक पूंजीवादी व्यवस्था में बाजार की कार्य पद्धति मुक्त बाजार और खुली प्रतिस्पर्धा पर आधारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइट्स डी पैसेज शब्दावली किसने प्रस्तुत की? Radcliffe Brown, Robertson Smith, Edmund Leach, Arnold von Gennep. Rites de passage ये शब्दावली किसने दी है? राइट आंसर है option four, Arnold von Gennep.
वॉन गैनेप ने 1901 में rites of passage, the rites of passage 1901 में संस्कारों के वर्गीकरण की एक रूपरेखा प्रस्तुत की है। वान गैनेप ने लिखा है कि एक व्यक्ति का समाज में मात्र जन्म ही नहीं होता, अपितु जीवन पथ के संस्कारों, राइट्स दी पैसेज, जीवन पथ के संस्कारों राइट्स दी पैसेज द्वारा तराश कर उसकी एक सामाजिक व्यक्ति के रूप में पुनर्रचना की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रजाति भ्रामकता है? सभी प्रजातियाँ अशुद्ध हैं। त्वचा के रंग जैसे आनुवंशिक लक्षण किसी प्रजाति के लिए अपवर्जक नहीं होते। प्रजाति अंतर मिश्रण विकृत उत्पन्न करता है। उपरोक्त सभी। कौन सा कथन प्रजाति भ्रामकता है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, प्रजाति अंतर मिश्रण विकृत उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्री मानदंड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन एक समूह की रचना दर्शाता है? धनी वर्ग, कॉलेज विद्यार्थी, सेवानिवृत्त व्यक्तियों की समिति, टाटा इस्पात कंपनी। कौन एक समूह की रचना दर्शाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, कॉलेज विद्यार्थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन अर्जित इस परिस्थिति का सही उदाहरण है? विवाहित, प्रौढ़, युवा, राजकुमार। अर्जित परिस्थिति का कौन सा उदाहरण है? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, विवाहित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंतरिक संघर्ष न होने पर भी अनेक व्यक्ति बहुमुखी भूमिकाएँ निभाते हैं क्योंकि उन्हें भिन्न समय पर भिन्न भूमिकाएँ निभानी होती हैं। उनके द्वारा निभाई गई विभिन्न भूमिकाओं में सुसंगति होती है। भूमिकाओं की मांग इतनी अलग अलग नहीं होती है कि उन उनमें भूमिका संघर्ष उत्पन्न हो। प्रत्येक भूमिका की एक अद्वितीय परिस्थिति होती है।
आंतरिक संघर्ष न होने पर भी अनेक व्यक्ति बहुमुखी भूमिकाएं निभाते हैं, क्योंकि राइट आंसर है ऑप्शन फोर, क्योंकि प्रत्येक भूमिका की एक अद्वितीय परिस्थिति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव कृतियां हैं जीवन के मूलभूत तथ्य हैं, लोगों द्वारा निर्मित औजार या वस्तुएं हैं जो सही है के प्रति हमारा विश्वास है, अन्य व्यक्तियों के प्रति हमारे समायोजन के प्रतिमान है। मानव कृतियां, राइट आंसर है मानव कृतियां जीवन के मूलभूत तथ्य हैं। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुदाय समूहों का संग्रह है जो एक स्थल में निवास करता है, अनाश्रित संबंधों की एक व्यवस्था की तरह कार्य करता है, अपने निवासियों के लिए सभी प्राथमिक वस्तुएं उपलब्ध कराता है, सामुदायिक भावना व्यक्त करता है। समुदाय क्या है? तो ऑप्शन फोर राइट आंसर है सामुदायिक भावना व्यक्त करता है। एक समुदाय सामुदायिक भावना व्यक्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदारता, उच्च पद पाना, भौतिक वस्तुओं पर स्वामित्व, समय की पाबंदी और देशभक्ति के उदाहरण हैं। उन्हें वांछनीय तथा प्रयास करने के उपयुक्त प्रयास करने के लिए उपयुक्त माना जाता है। इन्हें कहा जाता है मूल्य, नैतिक आचार, व्यक्तिगत मत, लोकाचार। उदारता, उच्च पद पाना, भौतिक वस्तुओं का स्वामित्व, समय की पाबंदी और देशभक्ति, ये किसके उदाहरण हैं? तो ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है मूल्य। राधा कमल मुखर्जी ने मूल्यों के समाजशास्त्र का अध्ययन किया है और मूल्यों की विस्तृत व्याख्या प्रस्तुत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति सामाजिक अंतःक्रिया का फल है। संस्कृति में उपार्जित एवं अनुपार्जित दोनों प्रकार के व्यवहार सम्मिलित हैं। समाकलित व्यवहार नहीं है, एक पराजैविक। तो राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, संस्कृति में उपार्जित एवं अनुपार्जित दोनों प्रकार के व्यवहार सम्मिलित हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिता के भाई की बहू निम्न में से किस एक का उदाहरण है? विवाहित स्वजन, समरक्त स्वजन, द्वितीय स्वजन, प्राथमिक स्वजन। पिता के भाई की बहू ये एक विवाहित स्वजन है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्याशामूलक समाजीकरण का प्रत्यय किसने विकसित किया? सोरोकिन ने, कार्ल मार्क्स ने, मर्टन ने, आंद्रे बेत्ते ने। तो प्रत्याशित समाजीकरण का वर्णन आर के मर्टन ने किया है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक भारत में नातेदारी व्यवस्था के अध्ययन के निकट रूप से संबंधित है? G S Ghurye, Yogendra Singh, K M Kapadia, Andre Beteille. कौन भारत में नातेदारी व्यवस्था के अध्ययन से संबंधित है? तो राइट आंसर है option third K M Kapadia. इनकी पुस्तक है marriage and family in India. और आंद्रे बेत्ते ने गाँव की प्रकृति को स्पष्ट करने के लिए अग्रहरम गाँव तंजौर तमिलनाडु, जिन्होंने उन्हें उसे स्त्रीपुरम कहा, वहाँ का अध्ययन किया। और घुरिये जाति उत्पत्ति के प्रजाति सिद्धांत से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑगबर्न के अनुसार सामाजिक विलंबना में क्या पिछड़ता है? भौतिक संस्कृत, अभौतिक संस्कृत, प्रौद्योगिकी, कर्मचारी तंत्र। ऑगबर्न के अनुसार सांस्कृतिक विलंबना में क्या पिछड़ता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, अभौतिक संस्कृति। सोशल चेंज इनकी पुस्तक है, इसमें इन्होंने सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत दिया है और कहा था जब भौतिक संस्कृत भौतिक संस्कृत की भौतिक संस्कृत आगे बढ़ जाती है और अभौतिक संस्कृत पीछे रह जाती है, तब सांस्कृतिक विलंबना की स्थिति उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज के अर्थव्यवस्था के अध्ययन में एक समाजशास्त्री निम्न में से किस पर ध्यान केंद्रित करता है? आर्थिक सत्ता का वितरण, आर्थिक मंदी का मुकाबला, आर्थिक और राजनीतिक क्रियाओं का विलयन, समाज के संस्थापक स्वरूप जिसके अंतर्गत आर्थिक क्रिया की जाती है।
समाज के अर्थव्यवस्था के अध्ययन में एक समाजशास्त्री निम्न में से किस पर ध्यान केंद्रित करता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन फोर, समाज के संस्थापक स्वरूप जिसके अंतर्गत आर्थिक क्रिया की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज में शासक वर्ग की अवधारणा विकसित की है। पैरेटो ने, मोस्का ने, मिल्स ने, बोटोमोर ने। शासक वर्ग की अवधारणा किसने? राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट, पैरेटो ने अपने सिद्धांत अभिजात वर्ग का परिभ्रमण में के अंतर्गत दो वर्ग, शासक और शासित वर्ग का उल्लेख किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंतर्जातीय संबंधों का विश्लेषण वाइजर ने मुख्यतः निम्नलिखित आधार पर किया है। वैवाहिक संबंध, सहभोजी संबंध, जजमानी संबंध, सामाजिक संबंध। अंतर्जातीय संबंधों का विश्लेषण वाइजर ने मुख्यतः किन आधार पर किया है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, जजमानी संबंध। जजमानी सिस्टम हिंदू, इनकी पुस्तक है द हिंदू जजमानी सिस्टम, ये 1936 में आई थी। इसमें इन्होंने जजमानी संबंधों का उल्लेख किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ जनजातियों में पोटलाश का प्रमुख प्रकार है। संपत्ति एकत्रित करना है, परिस्थिति हेतु प्रतियोगिता करना है, परोपकार करना है, मनोरंजन करना है। कुछ जनजातियों में पोटलाश का प्रमुख कार्य क्या है? तो ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है, परिस्थिति हेतु प्रतियोगिता करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता पश्चात अनुसूचित जातियों को उनकी रक्षा के लिए दिए गए निम्नलिखित विभिन्न अधिकारों में से कौन एक सही नहीं है? वह अधिकार इंगित कीजिए जो उन्हें अनुमोदित नहीं किया गया है। संपत्ति प्राप्त करने का अधिकार, अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन व नियंत्रण के लिए प्रावधान करना, राज्य कोष में अनुदान प्राप्त करना, स्वयं की धार्मिक संस्थाएँ स्थापित करना।
तो स्वतंत्रता पश्चात अनुसूचित जातियों को कुछ अधिकार दिए गए हैं, इनमें से कौन सा उन्हें नहीं दिया गया है? तो ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है संपत्ति प्राप्त करने का अधिकार। ये संविधान में वर्णित नहीं है, ये वैधानिक अधिकार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के चौदहवें अनुच्छेद में इस बात का प्रावधान किया गया है कि अनुसूचित जातियों जनजातियों के सभी सदस्यों को कानून की दृष्टि में समानता हो। मंडल कमीशन के प्रतिवेदन को कानूनी अनुमोदन प्राप्त है। अनुसूचित जातियों जनजातियों की महिलाओं को सभी मामलों में विशेष सुरक्षा प्रदान की जाए। अनुसूचित जातियों जनजातियों के सभी बालकों को निःशुल्क तथा अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा प्रदान की जाए। तो अनुच्छेद चौदह की बात हो रही है। अनुच्छेद चौदह समानता के अधिकार से संबंधित है। तो ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है अनु अनुसूचित जातियों और जनजातियों के सभी सदस्यों को कानून की दृष्टि में समानता प्राप्त हो, ये ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरल जनजातीय समाजों के आर्थिक पिछड़ेपन का कौन एक मुख्य कारण है? गरीबी तथा अज्ञानता, सामाजिक तथा सांस्कृतिक परंपराएं, आदिम प्रौद्योगिकी, नातेदारी संगठन। सरल जनजातीय समाजों के आर्थिक पिछड़ेपन का कौन एक मुख्य कारण है? ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है आदिम प्रौद्योगिकी। जनजातीय समाज में आज भी आदिम प्रौद्योगिकी अपनाए हुए हैं, जो इनके पिछड़ेपन का कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन एक सही है? अमेरिका में किए गए अध्ययनों से ज्ञात होता है कि श्वेत अमेरिकी अश्वेत लोगों से श्रेष्ठ हैं। अमेरिका में किए गए अध्ययनों से ज्ञात होता है कि अश्वेत प्रजातियां श्वेत प्रजातियों की अपेक्षा सामाजिक तौर पर श्रेष्ठ होती हैं। समाजशास्त्रियों की मान्यता है कि प्रजाति और संस्कृति में कोई सहसंबंध नहीं है, कोई नहीं। कौन एक कथन सही है? ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है समाजशास्त्रियों की मान्यता है कि प्रजाति और संस्कृति में कोई सहसंबंध नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुदाय का गेसेलशाफ्ट तथा गेमिनशाफ्ट शब्द में वर्गीकरण किसने किया है? Cooley, Sumner, Tönnies, Max Weber. किसने गेसेलशाफ्ट और गेमिनशाफ्ट शब्द का वर्गीकरण किया है? Right answer option third Tönnies ने। गेसेलशाफ्ट को इन्होंने समाज या समिति और गेमिनशाफ्ट को समुदाय की संज्ञा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक तथा अभौतिक संस्कृति में भेद किसने किया है? Ogburn, Johnson, Linton, Kroeber. भौतिक एवं अभौतिक संस्कृति में भेद ऑगबर्न ने किया है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सापेक्षिक प्रवंचना का प्रत्यय किसने प्रतिपादित किया है? पार्सन्स ने, मर्टन ने, गिलिन तथा गिलिन ने, किंग्सले डेविस ने। सापेक्षिक प्रवंचना का प्रत्यय, तो ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है आर के मर्टन ने। सापेक्षिक प्रवंचना सिद्धांत में व्यक्ति स्वयं की परिस्थिति के साथ दूसरे लोगों की परिस्थिति की तुलना करता है, उसके उसी के आधार पर अपने आप के संबंध में कोई निष्कर्ष निकालता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Descent of Man and Selection in Relation to Sex पुस्तक किसने लिखी है? Howell, Kroeber, Darwin, D N Majumdar. ये पुस्तक किसकी है? Descent of Man and Selection in Relation to Sex, ये पुस्तक है चार्ल्स डार्विन की। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। इसके साथ ही इनकी एक और बुक है Origin of Species. Origin of Species में इन्होंने जीवों की उत्पत्ति और विकास के बारे में बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने भूमिका समुच्चय की अवधारणा विकसित की है? Parsons, Nisbett, Merton, Linton. भूमिका समुच्चय की अवधारणा, राइट आंसर है R K Merton. Option third right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे आधुनिक परिवार का आवश्यक लक्षण नहीं माना जा सकता? परिवार एवं उपभोग की इकाई के रूप में, लघु परिवार, विवाहेतर यौनाचरण, परिवार या धार्मिक नियंत्रण की कमी।
तो राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, विवाहेतर यौनाचरण, ये ऑप्शन सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहिर्विवाह एक प्रयोगात्मक विवाह है, मैत्री विवाह है, अपने समूह में विवाह है, समूह के बाहर विवाह है। बहिर्विवाह क्या है? तो ऑप्शन फोर राइट आंसर है, समूह के बाहर विवाह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज क्या है? एक सामाजिक समूह है, एक समुदाय है, व्यक्तियों का एक समूह है, सामाजिक संबंधों का जाल है। एक समाज क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, सामाजिक संबंधों का जाल है। मैकाइवर एवं पेज ने समाज को सामाजिक संबंधों का जाल कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी देश या प्रांत की जनसंख्या में भिन्नता को निम्न में से कौन प्रभावित करता है? मृत्यु दर, प्रजनन, प्रजनन क्षमता, उपरोक्त सभी। किसी देश या प्रांत की जनसंख्या में भिन्नता को निम्न में से कौन प्रभावित करता है? तो ये सभी हो जाएंगे, ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया का विश्लेषण तीन सांस्कृतिक मानसिकताओं के मध्य उतार चढ़ाव के रूप में किया है? स्पेंगलर, क्रोबर, टायनबी, सोरोकिन। उतार चढ़ाव का सिद्धांत सोरोकिन ने दिया है और इनकी पुस्तक है सोशल एंड कल्चरल डायनेमिक्स। इसमें इन्होंने सांस्कृतिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक गतिशीलता के सिद्धांत के अंतर्गत चेतनात्मक, भावनात्मक एवं आदर्शात्मक संस्कृति का उल्लेख किया है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है सोरोकिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाति एक बंद अंगीय समूह है, यह किसने कहा है? F G Bailey, Srinivas Y B Damle, D N Majumdar. जाति एक बंद अंगीय समूह है, ये किसने कहा है? राइट आंसर है option four D N Majumdar. जाति एक सावयवी समूह है, ये एफ जी बेली ने कहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाहजन्य नातेदारी उत्पन्न होती है सामाजिक एवं वैधानिक रूप से परिभाषित वैवाहिक संबंधों से, खून के रिश्तों से, आनुवंशिकता से, उपरोक्त में से किसी से नहीं। विवाहजन्य नातेदारी उत्पन्न होती है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है सामाजिक एवं वैधानिक रूप से परिभाषित वैवाहिक संबंधों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने जादू के दो पर दो प्रकारों अनुकरणीय एवं संक्रामक में भेद किया? Tyler, Spencer, Morgan, Frazer. अनुकरणात्मक और संक्रामक जादू के बारे में किसने बात किया है? ऑप्शन फोर राइट आंसर है जॉर्ज फ्रेजर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता प्राथमिक समूह की नहीं है? आमने सामने के संबंध, घनिष्ठ संबंध, व्यक्तिगत संबंध, अवैयक्तिक संबंध। प्राथमिक समूह की कौन सी विशेषता नहीं है? ऑप्शन फोर राइट आंसर है अवैयक्तिक संबंध प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक स्तरीकरण में विशेषाधिकार, प्रतिष्ठा तथा सत्ता से संबंधित सिद्धांत का प्रतिपादन निम्न में से किसने किया? Max Weber, Karl Marx, Dahrendorf, C Wright Mills. विशेषाधिकार, प्रतिष्ठा तथा सत्ता से संबंधित सिद्धांत का प्रतिपादन निम्न में से किसने किया? सी राइट मिल्स ने। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तथ्य के असमान वितरण को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं? शक्ति, प्रतिष्ठा, पुरस्कार, उपरोक्त सभी। किस तथ्य के असमान वितरण को सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं? तो ऑप्शन फोर राइट आंसर है, ये सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आदर्श नियम मूल्यों का निर्धारण करते हैं, आदर्श नियम मूल्य द्वारा निर्धारित होते हैं, आदर्श नियम एवं मूल्य आपस में स्वतंत्र हैं, इनमें से कोई नहीं।
राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, आदर्श नियम मूल्य द्वारा निर्धारित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मानव की किस प्रक्रिया पर शक्ति पाने को फ्रेजर ने जादू कहा है? आर्थिक प्रक्रियाएं, सामाजिक प्रक्रियाएं, जैविकी प्रक्रियाएं, प्राकृतिक प्रक्रियाएं। मानव की किस प्रक्रिया पर शक्ति को शक्ति पाने को फ्रेजर ने जादू कहा है? ऑप्शन फोर राइट आंसर है, प्राकृतिक प्रक्रियाएं। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। अगर आप सबको ये क्लास पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चैनल से जुड़ें ताकि ये क्लास कंटिन्यू चलती रहे। अगर आप सबको ये क्लास पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा क्लास कैसी लगी। Thank you.